दोस्तो आज बात करेंगे सोचिल मीडिया स्टार अर्मान मलिक के बारे में क्योंकि ये जना बहुती बड़े वाले हैं जहां बंदे से एक बेवी नहीं समलती वही इन्होंने दो-दो बेविया रखी हुई है लेकिन क्या ये लेगल है क्योंकि ये भाई साब मुस्लिम नहीं हिंदू है तो फिर ये दो शादिया कैसे कर सकते हैं और ये भाई साब अपनी दो बिवियो को लेकर थाने के अंदर होने के बज़ा टिक टॉक और यूटूब जैसे जगों पर क्या कर रहे हैं आईए जानते हैं अपनी शादी में पती सजधश कर नाचने का मौका हो तो किसी ना मिले लेकिन पायल को जरू मिला पर अपने घर को उजाडने वाले इस दूसरी आउरत के साथ पायल इतना नाच गाना क्यों कर रही है और आखिर ये अपने ही पती की दूसरी शादी में इतने खुश क्यों है तो दोस्तो पूरी कहानी शुरू होती है तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा से अर्मान मलिक का जन्म 1990 को राजस्थान की अजमेर में हुआ अर्मान की पहली पत्नी पायल मलिक है जिनका जन्म 21 अक्टूबर 1991 को गुजरात के एहमनबाद में हुआ अरे रुके रुके मलिक सहब के एक और बेवी से आपको मिलाना तो भूली गए जो असली फजात की जड़ है वैसे तो इनका नाम कबाब में हट्डी होना चाहिए था लेकिन लोग इन्हें खिर्ती का मलिक के नाम से जानते हैं जिनका जन्म 20 मार्च 1994 को दिल्ले में हुआ दोस्तो फिल्मों में तो आपने बहुत बार देखा होगा कि लोगों को दो दो बार प्यार हो जाता है लेकिन इन्होंने तो असल जिन्दगी में ही प्यार नाम के शब्द का कबाड़ा करके रख दिया हालांकि इनकी जिन्दगी शरुआत से इतनी अजीबो गरीब और हैरान करने वाली नहीं थी ये सारे चीज़ें शुरू होती है साल 2011 से जब पायल एक बैंक में काम करती थी एक दूसरे से शादी फाइनल कर डाली पायल और अर्मान के स्टोरी में भी दुश्मनों की कोई कमी नहीं थी परिवार वालों को इतनी जटपट वाली शादी बिलकुल भी पसंद नहीं आई और उन्होंने इसका विरोध किया लेकिन जिस तरहें बाकी भारती परिवार के लोग एक बार बच्चों के शादी हो जाने पर उनके खुशे के लिए राजी हो जाते हैं ठीक वैसे ही पायल और अर्मान के परिवार वाले भी उनकी खुश्यों में शामिल होने पहुँच गए और इन दोनों के जिन्दगी का सबसे बड़ा तूफान कोई और नहीं बलकि अर्मान की दूसरी पत्नी कृतिका थी लेकिन बच्चों और बीवी के बीच में अर्मान को घर वाली और बाहर वाली खेलने का समय कब मिला तो जनाब अब हम आपको बताने जा रहे हैं उसे सुनकर आपको बहुत बड़ा जटका लगेगा क्योंकि कृतिका को अपने और अपने बेटे के जिन्दगी में लाने वाले अर्मान नहीं बलकि उनकी महान बत्नी पायल है हाँ भले ही उन से गलती अंजाने में हुई लेकिन इन सारी चीज़ों की शुरुआत पायल से ही हुई है जहां साल 2018 की एक पार्टी में म्यूचल फंड के जरीए पायल और क्रितिका की दोस्ती हो गई वो भी इतनी गहरी थी कि इन दोनों ने एक दूसरे को अपना बेस्ट फेंड मना लिया जिसके बाद आये दिन पायल और क्रितिका ने एक साथ शॉपिंग से लेकर पार्टी में आना जाना शुरू कर दिया पर पायल मैडम यही नहीं रुकी इनकी सबसे बड़ी गलती तो तब हुई जब उन्होंने अपने दोस्त क्रितिका और अपने पती अर्मान मलिक की मुलाकात करवा दी पहले तो पायल ने क्रितिका को एक दिन अपने घर पर बुलाया जिसके बाद क्रितिका का घर आना जाना बिलकुल नॉमल हो गया जब चीकू का बद्डे आया तो फोटो और वीडियो शेरिंग के चक्कर में कृतिका और अर्मान ने भी एक दूसरे को अपने मुबाइल नमबर दे दिये हालां कि अब तक चीजे नॉर्मल थी और इन दोनों में प्यार की आग अब तक नहीं लगी थी पर वो कहते हैं ना होनी को कौन टाल सकता है ऐसे में एक दिन अपने करजन के प्रॉबलम के चकर में कृतिका जब पुलिस स्टेशन पहुँची तो वो बहुत ही ज्यादा घबराई हुई थी अब इस कंडिशन में उन्हें अपने बेस्ट फ्रेंड पायल के बती देव की याद आई जिसकी बाद कृतिका ने तुरंत अर्मान को थाने बुला लिया और अर्मान भाई साब भी भला अपनी साली और आधी घरवाली को कैसे मना कर सकते थी इसलिए वो भी दोड़े दोड़े क्रितिका की मदद करने के लिए पहुच गए पुलिस स्टेशन पुलिस स्टेशन जाकर मैटर सुल जाया और क्रितिका को लिफ्ट में दी अर्मान मलिक क्रितिका को घर छोड़ कर जाहे रहे थे कि तभी भाई साब के अंदर का मर्द जा इसलिए कृतिका ना जवाब देने के बजाए बात को वही पटाल दिया लेकिन भला कोई चीज टालने से कहां खत्म होती है ये चीज साय की तरहे कृतिका के पीछे पड़ गई लेकिन जैसे ही कृतिका और अर्मान को प्यार का एहसास हुआ इन्हों ने अपने प्यार को कर ली मतलब भाई साप का प्यार तो बुलेट ट्रेन के स्पीड से भी तेज चलता है भले ही पाईल आज अपने साथन बनी सहीली के साथ खुश नहीं है लेकिन जैसे ही पाईल को अपने पती की दूसरी शादी के बारे में पता चला तो वो एक साल के लिए घर छोड़ कर चली गई अब नॉर्मल ही तो यही होता है कि बंदा अपने पहली बीवी के जाने के बाद दूसरी बीवी के साथ खुशी खुशी रहता है लेकिन अर्मान ने ड्रामी वाजी करना शुरू कर दी और खुशी तक की कोशिश की कि अर्मान का कहना था कि पाईल फैमली जिन्ह दो लाइफ वाली कहानी लोगों को बहुत पसंद आती है जिसके चकर में इन्हें अपने वीडियो में खुब सारी व्यूज मिलते हैं और उसी का ये लोग पैसा कमाते हैं ये सब तो कुछ भी नहीं है कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अर्मान का असली नाम संदीप है और य भाई साप ने दो दो शादिया करने के लिए अपने आपको मुस्लिम धर्म में बदल दिया क्योंकि इसलाम धर्म में दो शादिया अलाउड है तो जब बात इनके रिलीजिन की आती है तो अर्मान की कुंडली में उनका धर्म कभी हिंदू दिखाया जाता है तो कभी मुसल अब आप बोलेंगे अगर ये सब इनलीगल है तो अर्मान सलागों के पीछे क्यों नहीं है दोस्तो दो शादियों वाला जो क्राइम है उसमें जब तक कोई कम्प्लेंट नहीं करेगा तब तक पुलिस एक्शन नहीं ले सकती और पायल मेडम तो खुद ही खुशी खुशी अपनी साथ रह रही है तो भला अपने पती को जेल क्यों भीजेगी इसलिए परिवार सलागों के पीछी नहीं बलकि यूटूब पर तहल का मचा रहा है अब आपका अर्मान मलिक के परिवार के बारे में क्या विचार है कॉमेंट्स में ज़रू बताएं और ऐसे ही अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ज़रू प्रेस करें धन्यवाद लेटिस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए यूट्यव एक्सप्रेस को सब्सक्राइब कीजिए साथ में बैल आइकन को भी क्लिक कीजिए साथी साथ लाइक शेर और कमेंट करना ना भूलिए